नवरात्रि में इनमें से मिले कोई भी एक संकेत तो समझ जाना मां दुर्गा आप पर प्रसन्न है। कहा जाता है कि नवरात्रि के पावन काल में मां दुर्गा अपने भक्तों को हर इच्छा पूरी करती हैं, परंतु क्या आप जानते हैं कि मां दुर्गा नवरात्रि के इन नौ दिनों में अपने भक्तों को कुछ ऐसे संकेत भी देती हैं जिनसे उनके भक्तों को इस बारे में ज्ञात होता है कि देवी दुर्गा उन पर प्रसन्न है और अपने भक्तों के घर में साक्षात विराजमान है। हिंदू धर्म में नवरात्रि पर्व पर लगभग हर घर में कलश स्थापना की जाती है। देवी दुर्गा को प्रसन्न करने का यह सबसे अच्छा समय माना जाता है। इस समय की गई आराधना का फल बहुत जल्द प्राप्त होता है। यदि आप नव दुर्गा में किसी खास मनोकामना के लिए घर में कलश स्थापना और ज्वारे पूजन करते हैं, लेकिन आपकी पूजा कितनी सफल हुई और कितनी नहीं, तो इस बात की जानकारी आपको कैसे मिलेगी। आपको बता दें कि नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा चैतन्य होती है। इन दिनों की गई सच्ची भक्ति से माता का परिणाम तुरंत दिखाई देता है। यदि आपकी भक्ति में माँ दुर्गा प्रसन्न होती हैं तो पावन नवरात्रि के इन नौ दिनों के दौरान माँ दुर्गा स्वयं अपने भक्तों को कुछ ऐसे विशेष संकेत देती हैं जो हम कभी समझ नहीं पाते। आइए जानते हैं वो विशेष संकेत। आज हम आपको बताने जा रहे हैं नवरात्रि में मिलने वाले उन विशेष संकेतों के बारे में जो व्यक्ति को कभी सपनों के द्वारा तो कभी कुछ चीज़ों के द्वारा मिलते हैं, जिनसे व्यक्ति को पता चलता है कि देवी दुर्गा उस पर प्रसन्न है या नहीं। नंबर एक, मान्यताओं के अनुसार यदि आपको नवरात्रि के दौरान सुबह नारियल या फिर कमल का फूल दिखाई दे तो इसका मतलब है कि जल्द ही आपके ऊपर माता रानी की असीम कृपा बरसने वाली है। नंबर दो, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर नवरात्रि के पर्व पर आपको मंदिर से निकलते समय या घर से निकलते समय गाय के दर्शन हो जाएं तो समझ लेना चाहिए कि जल्द ही आपकी मनोकामना पूर्ण होने वाली है।
खास तौर पर सफ़ेद गाय का दिखना बहुत शुभ होता है। नंबर तीन, नवरात्रि में अगर आपको रास्ते में कहीं जाते हुए सोलह श्रृंगार में कोई महिला दिखाई दे तो समझ लीजिए कि आपकी परेशानियों के दिन अब खत्म हो चुके हैं और आने वाले दिनों में आपके ऊपर माँ दुर्गा के साथ साथ माँ लक्ष्मी की भी जमकर कृपा बरसने वाली है। नंबर चार, देवी दुर्गा जिन भक्तों पर अति प्रसन्न होती हैं, उन्हें सपने में आकर खास संकेत देती हैं। तो अगर आपको नवरात्रि के पावन दिनों में सपने में उल्लू दिखाई देता है तो इसे शुभ संकेत समझना चाहिए। इस सपने का मतलब है कि जल्द ही आपके घर धन संपदा आने वाली है। नंबर पाँच, अगर सपने में कोई छोटी कन्या आपको सिक्का देते हुए दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि माँ दुर्गा आपसे बहुत प्रसन्न है, क्योंकि छोटी कन्या को साक्षात देवी दुर्गा के रूप में माना जाता है। नवरात्रि में आने वाले इस सपने से पता चलता है कि माता रानी के आप पर विशेष कृपा होने वाली है। नंबर छः, इसके अलावा नवरात्रि के दौरान अगर सपने में आपको माँ लक्ष्मी जी के दर्शन हो तो ये समझ लेना चाहिए कि आपको धन लाभ होने वाला है। नंबर सात, स्वप्न शास्त्र के अनुसार नवरात्रि के पावन मौके पर सपने में शंख देखने से व्यक्ति को जीवन में तरक्की मिलती है। जिस तरह से शंख की ध्वनि से पूरा माहौल गूंज उठता है, वैसे ही देवी माँ की कृपा से आपका नाम पूरे विश्व में गूंज सकता है। नंबर आठ, नवरात्रि के नौ दिनों के दौरान अगर आप किसी यात्रा पर जाते हैं और अगर अपनी दाहिनी ओर आपको सांप या बंदर दिख जाए या सपने में सफ़ेद सांप या सुनहरा सांप दिखाई दे तो समझ लेना कि यह देवी दुर्गा की कृपा का बेहद शुभ संकेत है। नंबर नौ, नवरात्रि के दौरान सुबह सुबह घर से निकलते ही अगर आपको गन्ना दिखाई दे तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपकी पूजा अर्चना स्वीकृत हो गई है और देवी दुर्गा नवरात्रि के पावन नौ दिनों में साक्षात आपके घर में विराजमान है। आपको समझना चाहिए कि माँ दुर्गा आप पर प्रसन्न है और माँ दुर्गा की आप पर असीम कृपा है। ऐसे में अपना हर काम निर्भय होकर सच्ची आराधना और ईमानदारी के साथ करें, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, share, subscribe, comment करना ना भूलें। Thanks for watching.